आज की इस वीडियो में मैं YouTube पर पहली बार ऑप्शन ट्रेडर की एक सबसे बड़ी प्रॉब्लम को एड्रेस करने वाला हूं कि आखिर ऑप्शन में ट्रेड लेने के बावजूद भी आपका प्रीमियम मूव क्यों नहीं करता है। आपका ट्रेड तो बैंक NIFTY या NIFTY के चार्ट में प्रॉफिट में चले जाता है, लेकिन जब आप उसका पीएनएल खोल के देखते हो तो पता चलता है ऑप्शंस में कोई मूवमेंट आई ही नहीं, या फिर कभी-कभी ट्रेड आपके फेवर में जा रहा है बट ऑप्शंस में आपको लॉस दिखा रहा है। तो ये बहुत बड़ी झंझट है जिसके कारण बहुत सारे नए ट्रेडर्स और बहुत सारे पुराने ट्रेडर्स भी आजकल बहुत ज़्यादा परेशान हो रहे हैं। मैं जब भी यूट्यूब में लाइव आता हूँ तो मैक्सिमम लोगों की चिंता ये रहती है, सर प्रीमियम नहीं बढ़ रहे हैं, सर प्रीमियम नहीं बढ़ रहे हैं, सर इसके प्रीमियम बढ़ रहे हैं, इसके प्रीमियम तो सर गिर रहे हैं, सर यहाँ पे प्रीमियम डंप हो गया, ये हो गया, वो हो गया। तो इस चीज़ के बारे में हम विस्तार से चर्चा करने वाले हैं। मैंने यूट्यूब पे बहुत सर्च करा, इस टॉपिक पर मुझे कोई भी प्रॉपर वीडियो अब तक देखने को नहीं मिली है। तो ये यूट्यूब की one of the kind first video है, इसीलिए इसमें जो डिटेल्स बता रहा हूँ कृपया ध्यान से सुनेगा। बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो हो सकता है आपको शुरू में काउंटर इंट्यूटिव लगे, बट मैंने अपने एक्सपीरियंस और प्लस कुछ रिसर्च के बेसिस पे ये सारी नॉलेज को यहाँ पर आपके सामने रखने की कोशिश करी है। So let's begin the video where we will be going to discuss what is the relation between spot chart, future chart and option chart, यानी the biggest secret of option trading या फिर आप कह लो biggest myth of option trading जो इस वीडियो के बाद खत्म हो जाने वाली है। नमस्ते, मेरा नाम है shivam mishra, मैं आप सभी का स्वागत करता हूं एफटीएस की एक और लर्निंग वीडियो पे। Let's begin this video. अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा क्योंकि ऐसी ही लर्निंग वीडियोज आगे और बहुत सारी आने वाली हैं। और अगर वीडियो पसंद आएगा तो लाइक करके नीचे कमेंट सेक्शन में अपना फीडबैक जरूर दीजिएगा। Let's begin the video. तो देखिए ट्रेडर, अगर आप ऑप्शन ट्रेडिंग करते हैं तो तीन चीज है जिससे आपको गो इन गो आउट होना पड़ता है। That is spot का चार्ट। स्पॉट के चार्ट को हम इंडेक्स का चार्ट भी कहते हैं, मतलब ये वो चार्ट है जो नॉर्मल चार्ट रहता है। अभी मैं आपको सब एग्जांपल दिखाने वाला हूं। उसके बाद जो नेक्स्ट चीज हमारे पास आती है वो आता है फ्यूचर का चार्ट। फ्यूचर का चार्ट क्या होता है, जो स्पॉट के चार्ट की तरह ही होता है लेकिन स्पॉट का चार्ट नहीं होता, डिफरेंट फ्रॉम स्पॉट का चार्ट होता है। और उसके बाद हमारे पास आता है, अच्छा इसके बाद यहाँ पे ये ऑप्शंस लिखा हुआ है, ठीक है। उसके बाद हमारे पास आता है ऑप्शंस का चार्ट। तो बेसिकली ये तीन चीजें होती हैं, अगर आप डेरिवेटिव्स ट्रेडिंग कर रहे हो तो आपको जिस पर नजर रखनी होती है। अब यहां पर मैं आपको सबसे पहले इन तीनों चीज के बीच में ना रिलेशन समझाने वाला हूं कि आखिर इन तीनों चीज का प्राइस डिराइव कैसे होता है। ये जो आप चार्ट में देखते हो, फॉर एग्जांपल मैं आपको डायरेक्टली चार्ट में ले चलना चाहूंगा। तो यहाँ पे आप देखोगे पाँच पाँच मिनट के मैंने तीन चार्ट्स आपके सामने ओपन किए हुए हैं। ये मेरे पास NIFTY 50 आपको दिख रहा है जिसके आगे आईडीएक्स लिखा हुआ है, तो IDX is the short form for index. तो ये मेरे पास इंडेक्स का चार्ट है। यहाँ पर आपको क्लियरली दिख रहा होगा NIFTY दिसंबर फ्यूचर लिखा हुआ है, तो ये NIFTY का दिसंबर का फ्यूचर है। फ्यूचर की एक्सपायरी तीन महीने की होती है और इसकी केवल मंथली एक्सपायरी होती है। तो अभी दिसंबर, जनवरी और फेब फेब महीने के फ्यूचर्स यहाँ पर आपको दिखेंगे। फॉर एग्जाम्पल जैसे मान लो धन में इसको आप बहुत इजीली लगा सकते हो। लोग पूछते हैं चार्ट कैसे लगाना है, तो अगर आपके पास धन का टर्मिनल है तो आपको राइट क्लिक करना है, वहां पर आपको ये देखो ऑप्शन चेन दिख जाएगा और फ्यूचर्स चेन दिख जाएगा। तो जैसे ही आप फ्यूचर चेन पे क्लिक करते हो तो यहाँ पर आपको यहाँ पर दिसंबर फ्यूचर, जनवरी फ्यूचर और फिफ्थ फ्यूचर का ऑप्शन दिख जाएगा। आपको इस चार्ट की बटन पे क्लिक करना है, आपका चार्ट ओपन हो जाएगा। अगर धन का टर्मिनल नहीं है तो आप अकाउंट ओपन करवा सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में। बहुत ही अच्छा सबसे एडवांस ट्रेडिंग टर्मिनल है अभी के टाइम पे। अगर आप अकाउंट ओपन करवाते हैं तो आपको हमारा PREMIUM GROUP जिसमें कोई कॉल टिप्स नहीं मिलती है, प्लस आपको यहाँ पर बहुत सारे एफटीएस के मिनी कोर्सेज फ्री में मिलने वाले, जिसमें अभी डेटा DECODING COURSE है, आगे आने वाले टाइम पे सेलिंग के कोर्सेज और स्मार्ट मनी कॉन्सेप्ट के कोर्सेज भी फ्री ऑफ कॉस्ट आपको मिलेंगे, तो आप कंसिडर कर सकते हो। तो ये मेरे पास NIFTY दिसंबर फ्यूचर का चार्ट है और ये मेरे पास ऑप्शन का चार्ट है। ये जो आपको यहाँ पे दिख रहा है ये मेरे पास ऑप्शन का चार्ट है। तो यहाँ पे मैंने फॉर एग्जाम्पल के लिए कॉल का चार्ट लगा रखा है, कॉल के इन द मनी ऑप्शन का चार्ट लगा रखा है। तो ये तीन चीजें होती हैं जो आपको कंसिडर करनी होती है। अब एक एक करके डिस्कस करते हैं कि इसका प्राइस कैसे कैलकुलेट होता है, इसका प्राइस कैसे कैलकुलेट होता है और इसमें कैलकुलेशंस किस बेसिस पर की जाती है। तो एक एक करके let's start the discussions. Please ध्यान से सुनेगा, वीडियो का कोई पार्ट स्किप मत करिएगा, ये नॉलेज जानना आपके लिए बहुत जरूरी है अगर आप ऑप्शन ट्रेडिंग कर रहे हैं या करना चाहते हैं। तो जो सबसे पहले मेरे पास आता है ना वो आता है स्पॉट का चार्ट। स्पॉट का चार्ट मतलब जिसको हम इंडेक्स का चार्ट भी कहते हैं, जो प्योर इंडेक्स का चार्ट होता है ना, इसको हम कहते हैं इंडेक्स का चार्ट। सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं कि इंडेक्स के चार्ट में कोई भी बाइंग या सेलिंग नहीं हो सकती है। आप इंडेक्स के चार्ट में बाई या सेल का ट्रेड डायरेक्टली नहीं एग्जीक्यूट कर सकते हैं। अगर बाइंग और सेलिंग का ट्रेड एग्जीक्यूट नहीं हो रहा है तो इसके प्राइसेस ऊपर नीचे कैसे हो रहे हैं, आखिर कैसे इसका भाव कैलकुलेट किया जा रहा है, आखिर किस हिसाब से यहाँ पर जो NIFTY की प्राइस है वो यहाँ पे 21,448 बताई गई है, किस हिसाब से। तो इसके कैलकुलेशन के लिए यानी इंडेक्स में कैलकुलेशन के लिए हम यूज करते हैं इंडेक्स का जो प्राइस होता है उसके कैलकुलेशन के लिए हम उसके कंपोनेंट्स के प्राइसेस का इस्तेमाल करते हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर आप देखोगे तो मैंने आपके सामने NIFTY 50 का एग्जाम्पल लिया ना, तो NIFTY 50 में टोटल 50 कंपनियां आती हैं। NIFTY 50 में टोटल 50 कंपनियां आती हैं जिसको जोड़ के ये इंडेक्स बनाया गया है। तो इंडेक्स की प्राइस की कैलकुलेशन होती है उसके कंपोनेंट के प्राइस के बेसिस पे। तो यहाँ पे मान लो 50 कंपनी है, या फिर मान लो कोई एक रैंडम इंडेक्स ले लेता हूँ, एक इंडेक्स है जिसका नाम है एफटीएस और इसमें 10 कंपनियां हैं। तो 10 कंपनी का वेटेज अलग अलग होगा, कोई कंपनी ज्यादा बड़ी होगी, कोई कंपनी थोड़ी छोटी होगी। तो यहाँ पे हम उसके प्राइस को, जो इंडिविजुअल स्टॉक है ना, उसके प्राइस को उसके वेटेज से मल्टीप्लाई करके ऐड कर देते हैं। तो price into weightage plus price into weightage, तो ऐसे करके हम ऐड करते हैं, जो हमारे पास फाइनल प्राइस निकल के आता है वही हमारे इंडेक्स का प्राइस होता है। यहाँ पे मैंने सिंप्लीफाई करने के लिए वेटेज वाला यूज किया, थोड़ा सा इसमें कॉम्प्लेक्स है और उसमें हम जाएंगे नहीं, उसको रहने देते हैं। तो सिंपली कंपोनेंट्स के चार्ट के हिसाब से आपको प्योर मूवमेंट देखने मिलता है इंडेक्स के चार्ट में। तो एक चीज हमें क्लियर हो गई, क्या क्लियर हो गई? फर्स्ट चीज जो हमने क्लियर करी कि इंडेक्स के चार्ट का मूवमेंट होता है कंपोनेंट्स के चार्ट के अकॉर्डिंग। अगर कंपोनेंट्स ऊपर जा रहे हैं तो इंडेक्स ऊपर जाएगा, कंपोनेंट्स नीचे जा रहे हैं तो इंडेक्स नीचे जाएगा।
इसमें जो मैं चीज़ मैं आपको पॉइंट आउट करना चाह रहा हूँ कि भैया बाइंग सेलिंग का कुछ फर्क नहीं पड़ता है, क्योंकि आप बाई सेल कर ही नहीं सकते हो। कंपोनेंट्स में आप बाई सेल नहीं कर सकते, सॉरी इंडेक्स में आप बाई सेल नहीं कर सकते हो। तो कंपोनेंट्स में जो आप बाइंग सेलिंग करते हो ना, उसके हिसाब से इंडेक्स का चार्ट मूव करता है। ये चीज़ आपको क्लियर हो गई। अब बढ़ते हैं अगले पे और समझते हैं फ्यूचर्स का चार्ट कैसे मूव करता है। ये बहुत इंटरेस्टिंग है, फ्यूचर्स के चार्ट का मूवमेंट समझना बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग है। तो अगर आप ध्यान से देखोगे तो फ्यूचर का चार्ट ऐसा माना जाता है, ऐसा माना जाता है कि डेरिवेटिव्स क्या होते हैं। डेरिवेटिव्स मतलब होता है कि ये मेरे पास एक चीज़ है जिसको मैं कहूँगा अंडरलाइंग। अंडरलाइंग मतलब कि जिसके बेसिस पे पूरा काम होगा। तो अंडरलाइंग से कोई चीज़ डिराइव हुई है, ये अंडरलाइंग थी उससे कोई चीज़ मैंने डिराइव करी है, तभी उसका नाम डेरिवेटिव्स होता है। तो अगर मैंने कोई चीज़ डिराइव करी है तो उस चीज़ का नाम क्या है, फ्यूचर्स। अंडरलाइंग से फ्यूचर्स को डिराइव किया जाता है और अंडरलाइंग से ही ऑप्शंस को डिराइव किया जाता है। तो अगर आप ये, ये वाली एनालॉजी को फॉलो करोगे तो आपको लगेगा कि यार अंडरलाइन मतलब, अंडरलाइन मतलब इंडेक्स, अंडरलाइन मतलब इंडेक्स, तो इंडेक्स तो बहुत इंपॉर्टेंट होना चाहिए, लेकिन फिर भी इंडेक्स बढ़ता है तो ऑप्शन का चार्ट क्यों नहीं बढ़ता है? तो यहाँ पे आता है सबसे इंपॉर्टेंट ट्विस्ट, सबसे इंपॉर्टेंट ट्विस्ट यहीं पे आता है कि अगर आप देखोगे ना तो इंडेक्स में तो बाइंग सेलिंग नहीं हो रही है, लेकिन फ्यूचर्स में ट्रेड लिए जा रहे हैं, ऑप्शंस में ट्रेड लिए जा रहे हैं, तो मामला यहाँ फंस जाता है। मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूँ, मुझे एक मिनट दीजिएगा। तो दोस्तों इससे पहले हम वीडियो में आगे बढ़े और जो ज़रूरी इन्फॉर्मेशन और एक प्रैक्टिकल पॉइंट है उसको डिस्कस करें, मैं आपको एक अमेजिंग अपॉर्चुनिटी के बारे में बताना चाहूंगा। तो जी हाँ, यहाँ पे TATA AIA जो कि एक काफ़ी ट्रस्टेड ब्रांड है म्यूचुअल फंड्स के सेक्टर में, वो आपके लिए लेके आया है फ्लेक्सी ग्रोथ फंड का ऑफर, जिसमें जिसको ऑल सीजन फंड भी माना जाता है, क्योंकि ये एक ऐसा इक्विटी फंड है जो बाजार के तीनों सेक्टर में, स्मॉल कैप, लार्ज कैप और मिड कैप, तीनों में ही आपका इन्वेस्ट करता है, depending upon the market situations. मान लीजिए मार्केट बुल रन पे है तो जैसे आप देख रहे हो जो स्मॉल कैप स्टॉक्स या मिड कैप स्टॉक्स है उसमें जबरदस्त तेजी है, तो ये आपका पैसा वहां पे लगाता है। और मान लीजिए मार्केट डाउन आ रहा है, थोड़ा सा मंदी का वक्त चल रहा है, रिसेशन वगैरह का टाइम चल रहा है, तो वहां पे आपके पैसा सेफ जगह यानी लार्ज कैप स्टॉक्स में लगा होता है। जो ये वाली फंड है ये आपके पास अवेलेबल होगी with starting NAV of ten rupees only. देखो, अगर आप फ्लेक्सी ग्रोथ फंड में इन्वेस्ट करते हो तो आपका रिस्क जो है ना वो कम रहता है और आपका जो रिस्क है वो डिवाइडेड भी रहता है अलग अलग सेक्टर में। तो अगर आप कोई एक ऐसा फंड ढूंढ रहे हैं जो काफी ज्यादा अडेप्टेबल हो डिपेंडिंग अपॉन मार्केट सिचुएशन, और प्लस ये जो मार्केट लीडर्स हैं उनके साथ साथ ग्रो करे, मतलब मार्केट ग्रो कर रहा है तो आपका पैसा भी ग्रो करे और प्लस आपको ज्यादा वोलेटिलिटी भी नहीं चाहिए, तो TATA AIA जो कि ट्रस्टेड ब्रांड है उनकी तरफ से आने वाला ये फ्लेक्सी ग्रोथ फंड या ऑल सीजन फंड जो है वो काफी अच्छा ऑप्शन आपके लिए हो सकता है। अगर आप देखोगे लास्ट टेन ईयर्स में स्मॉल कैप ने 22%, मिड कैप ने 21% और लार्ज कैप ने 15% का रिटर्न दिया है। TATA AIA के बहुत सारे फंड्स हैं अभी जो बहुत सारे मार्केट्स के जैसे mid cap, large cap, small cap में सेवन ईयर, फाइव ईयर या टेन ईयर्स के पीरियड में अभी भी एक्टिव है और उनके रिटर्न्स काफी अच्छे हमको पास्ट में देखने को मिले हैं। और जो 94% जो TATA AIA के फंड्स है वो लगभग फोर फाइव स्टार रेटेड है। इन्होंने हाल ही फिलहाल में Tata emerging opportunities fund in December 2022 launch किया था। उसके बाद स्मॉल कैप डिस्कवरी फंड भी लॉन्च किया गया था जो एक सुपर हिट रहा है मार्केट में और लगभग 48% और 26% के आसपास के रिटर्न्स हमें देखने को मिले हैं। और आप इसमें टैक्स बेनिफिट्स भी अवेल कर सकते हो।
अगेंस्ट एटीसी अगर आप इस फंड में अपने पैसे डालते हैं तो। और TATA AIA यहाँ पे आपको एक्टिव रिटर्न्स के साथ साथ लाइफ कवर भी प्रोवाइड करेगा जो 120 टाइम्स होगा मंथली प्रीमियम के। तो यहाँ पर ये फंड में आप 31 दिसंबर 2023 तक इन्वेस्ट कर सकते हो। आपके पास यानी थोड़ा लगभग 15 दिन का वक्त बचा हुआ है, तो आप जरूर इसको कंसिडर करेगा। आपको इस फंड के लिए नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दी हुई है, वहां के थ्रू जाना है। प्रोसेस आपके स्क्रीन पे चल रहा होगा, इस प्रोसेस को फॉलो करके आप इस फंड्स में पार्ट, इस फंड में पार्टिसिपेट कर सकते हैं, अपना पैसा लगा सकते हैं। तो इसको कंसिडर करेगा। चलिए बढ़ते हैं वीडियो में आगे और डिस्कस करते हैं जो हमारी बची हुई टॉपिक भी बहुत जरूरी बात है, तो प्लीज वीडियो को पूरा और ध्यान से देखिएगा। तो देखिए यहाँ पे मैंने, अ, ज़ेरोधा वार्सिटी ओपन कर रखा है और यहाँ पर आपको ये चीज़ नजर आ रही है कि फ्यूचर प्राइसिंग का फॉर्मूला क्या है। फ्यूचर प्राइसिंग यानी स्पॉट का चार्ट तो हमें पता रहता है, स्पॉट प्राइस मतलब जो नॉर्मल इंडेक्स है उसका प्राइस, तो इंडेक्स का प्राइस आपको मालूम है। इंडेक्स के प्राइस के बेसिस पे फ्यूचर का प्राइस कैसे कैलकुलेट किया जाता है, ध्यान से देखना। इसको हम कहते हैं आइडियल वैल्यू या इसको हम कहते हैं फेयर वैल्यू। मतलब ये वो प्राइस नहीं है जो आपको चार्ट पे दिखेगा। चार्ट पे कौन सा प्राइस दिखेगा ना, लेट मी एक्सप्लेन, मुझे एक मिनट का वक्त दीजिएगा। तो ये फ्यूचर्स प्राइस है, यहाँ पे फ्यूचर प्राइस का फॉर्मूला क्या है, spot price multiplied by one plus R F minus D. तो आर एफ क्या होता है, रिस्क फ्री रेट होता है। अब ये रिस्क फ्री रेट कैलकुलेट करने का काम है हमारे नेशनल स्टॉक एक्सचेंज का। रिस्क फ्री रेट देखो क्या माना जाता है, R F is the risk free rate that you can earn for the entire year considering the expiry years. मतलब एक ऐसा मान लो कोई भी अमाउंट जो आप गेन कर सकते हो थ्रू आउट द ईयर, अगर आप वन टू थ्री मंथ्स में एक्सपायरी जैसे भी आप करना चाहते हो कैलकुलेट कर रहे हो, तो ये जो डिसाइड करने का काम वो एनएसई करता है और ये थोड़ा ऊपर नीचे होते रहता है, ये थोड़ा ऊपर नीचे होते रहता है, वेरी करते रहता है। तो अभी आपको ये आपके काम की नहीं है, ये प्रैक्टिकल चीज़ नहीं है, तभी मैं समझा रहा हूँ, तो इसके डिटेल में मत जाएगा। और डी है जो यहाँ पे डी है फॉर्मूला में, डी स्टैंड फॉर डिविडेंड, मतलब कि जितनी कंपनियां इंडेक्स में है, जैसे मान लो NIFTY 50 में 50 कंपनी है, तो जिस एक्सपायरी पीरियड के लिए आप ट्रेड कर रहे हो ना, उस एक्सपायरी पीरियड में कितनी कंपनी अपना डिविडेंड देने वाली है, उस डिविडेंड को कैलकुलेट कर लेते हैं। मैं मान लो आप, आप दिसंबर मंथ की फ्यूचर्स ट्रेड कर रहे हो ना, तो दिसंबर मंथ में NIFTY 50 की 50 कंपनी है, 50 में से 10 कंपनी अपना डिविडेंड दे रही है और ये टोटल डिविडेंड दे रही है 1000 रुपए पर शेयर के हिसाब से, तो इसको हम यहाँ पे 1000 रुपए डाल देंगे। तो इस तरीके से फ्यूचर का प्राइस जो है वो कैलकुलेट किया जाता है। अब यहाँ पे इसको हम फेयर वैल्यू कहते हैं और लफड़ा देख रहे हो, ये आर एफ बहुत लफड़े वाली चीज़ है, जो रिस्क फ्री इंटरेस्ट है ना बहुत ज़्यादा वे-, वेरी करते रहता है ऊपर नीचे के हिसाब से। तो इसको हम कहते हैं fair value of, fair value of future. अब यहाँ पर मैं आपसे जो सवाल पूछ रहा हूँ कि आप चार्ट खोलिए। अब जब यहाँ पे आप चार्ट खोलते हो तो यहाँ पर आपको ये प्राइस दिख रहा है twenty one thousand five fifty eight, twenty one thousand five fifty eight, ये फ्यूचर्स की प्राइसिंग है। फ्यूचर्स की प्राइसिंग कैसे निकलती है अब आपको सिखाता हूँ। असली चीज़ जो असली ट्विस्ट है, असली ट्विस्ट ये है ना, ये जो आपको यहाँ पे दिख रहा है ना, इसको हम तो यहाँ पर जो आप प्राइसिंग देख रहे हो ना, इसको हम मार्केट प्राइस कहते हैं, इसको हम कहते हैं मार्केट प्राइस। और मार्केट प्राइस सिंपली कैसे कैलकुलेट किया जाता है, मार्केट प्राइस कैलकुलेट किया जाता है, यहाँ से मैं आपको दिखाना चाहूँगा। ये आपको दिख रहा है, ये बिड और आस्क का कर्व है, मतलब जो ऑर्डर लगते हैं ना, मार्केट प्राइस उस हिसाब से कैलकुलेट होता है। मार्केट प्राइस का फॉर्मूला है best ask price divided by, मतलब best ask price divided by into, या ऐड कर दो बेस्ट आस्क प्राइस और best bidding price divided by two, मतलब कहाँ पे बायर्स खड़े हैं, कहाँ पे सेलर्स खड़े हैं, उन दोनों को ऐड करो, डिवाइडेड बाय टू कर दीजिए, मतलब उसका एवरेज वो होता है हमारे पास मार्केट प्राइस। तो इतना देर में जो मैं सिंपल आपको समझाना चाह रहा था ना कि आप कैलकुलेट कुछ भी कर लो, लेकिन जो मार्केट प्राइस निकल के आएगा वो किसके बेसिस पे निकल के आएगा, बाइंग और सेलिंग के बेसिस पे निकल के आएगा। अगर यहाँ पे ध्यान से सुनना मेरी बात, ये जो इंडेक्स का प्राइस कैलकुलेशन है वो प्योर है, वो प्योर है। ये किसके बेसिस पे होता है, कंपोनेंट के बेसिस पे होता है। तो मान लो एक बार के लिए मैंने मान लिया कि कंपोनेंट्स के हिसाब से जो प्राइस बढ़ रहा है ना वो धीरे धीरे बढ़ रहा है, धीरे धीरे बढ़ रहा है, लेकिन अचानक से अगर कोई आ जाता है, मान लो कोई बड़ा प्लेयर आ गया या मैं ही पहुंच गया, मेरे पास पचास हज़ार करोड़ रुपए आ गए, मैं ड्रीम इलेवन में टीम बना बना के मैंने जीत ली, जो भी करके मैंने जीत लिया, तो फिर मैं पचास हज़ार करोड़ लेके मैं मार्केट में पहुंच गया और मैंने यहाँ पे बाइंग शुरू कर दी। तो यहाँ पे अगर मैं बाइंग कर रहा हूँ ना, तो मैं मार्केट को फ्लक्चुएट कर सकता हूँ, मैं मार्केट को ऊपर की तरफ फ्लक्चुएट कर सकता हूँ या ऊपर की तरफ बायस कर सकता हूँ। बायस मतलब आप समझ रहे हो, बायस मतलब कि भले इंडेक्स धीरे धीरे बढ़ रहा है लेकिन मैं मार्केट को ऊपर की तरफ पुश कर सकता हूं। तो आपने देखा होगा ऑप्शंस के चार्ट में भी यही कुछ होता है। तो यानी अगर मान लीजिए, जैसे मैं आपको एग्जांपल दिखाता हूं, दो चार्ट को खाली कंसिडर करते हैं, अभी एग्जांपल देखते हैं, ठीक है, एग्जांपल समझने की कोशिश करते हैं। ये देखो, ये मेरे पास बैंक NIFTY का चार्ट है, ये आपको बैंक NIFTY का चार्ट दिख रहा है, और ये मेरे पास NIFTY का फ्यूचर का चार्ट है। अब मैं आपको यहाँ पे दिखाना चाह रहा हूँ, ये आप देखना, इधर नोटिस करना, आप इस जगह पे आप नोटिस करेगा, आपको एक चार्ट थोड़ा सा और डिटेल में जूम कर दो क्या, एक मिनट, मैं चाहता हूँ आप इन कुछ कैंडल्स पे जोर फरमाएं। तो यहाँ पे आपको दिख रहा है, ये है candle number one, candle number two, candle number three, candle number four, candle number five. ये आपको एक दो तीन चार पांच कैंडल्स दिखी। इन सबका कलर क्या है, इन सबका कलर रेड बना हुआ है, यानी जो इंडेक्स है वो धीरे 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 नीचे गिरा। लेकिन यहाँ पे देखो candle number one, candle number two, candle number three और फोर आप देख रहे हो, ये थ्री और फोर जो कैंडल्स है ना, ये ग्रीन कैंडल बनी हुई है, हल्की फुल्की हल्की फुल्की यहाँ पे ग्रीन कैंडल का फॉर्मेशन हुआ है। साइज भले ही छोटी, बस ग्रीन कैंडल का फॉर्मेशन हुआ है। तो यहाँ पे मैं एक, एक बार जाना चाहूँगा इंडिकेटर्स में और थोड़ा सा वॉल्यूम ऐड करना चाहूँगा यहाँ पे। तो अगर मैं देखो यहाँ पे वॉल्यूम को ऐड करता हूँ तो इस जगह पे आप नोट डाउन करेंगे कि भले ही यहाँ पे वॉल्यूम थोड़ा सा कम आया है, बट यहाँ पे आपको ये वॉल्यूम दिख रहा है, जो वॉल्यूम यहाँ कहीं के आसपास नहीं है। तो यहाँ पे ये कैंडल्स क्यों नहीं गिर रही, यहाँ पे देखो गिर रही है हल्की फुल्की, यहाँ पे इसीलिए नहीं गिर रही ना क्योंकि कोई ना कोई फ्यूचर्स में बाइंग का ट्रेड बना रहा था, जिस कारण इसको गिरने नहीं दिया जा रहा था। तो सिंपल भाषा में अगर मैं समझाऊँ तो फ्यूचर्स के प्राइस को कैलकुलेट किया जाता है, यानी फ्यूचर्स के प्राइस पे दो तरीके का इंपैक्ट पड़ता है। पहला इंपैक्ट पड़ता है इंडेक्स प्राइस का। अगर इंडेक्स में कोई बहुत बड़ी मूवमेंट आ रही है ना तो इवेंचुअली फ्यूचर प्राइस को भी उसी डायरेक्शन में जाना है। और दूसरा जो यहाँ पे फर्क पड़ता है वो फर्क पड़ता है इसके इंडिविजुअल बाइंग सेलिंग का भी, इंडिविजुअल बाइंग सेलिंग का भी फर्क पड़ता है। इसीलिए कभी-कभी प्रीमियम बढ़ रहे होते हैं, कभी-कभी प्रीमियम नहीं बढ़ रहे होते हैं। तो अब आता है सवाल कि सर इतना ज्ञान आपने दे दिया, ये तो बता दो कि मैं समझूंगा कैसे कि प्रीमियम बढ़ रहे हैं या नहीं बढ़ रहे हैं, प्रीमियम अच्छे से बढ़ रहे हैं या नहीं बढ़ रहे हैं, मुझे अभी क्या करना चाहिए, प्रैक्टिकल चीज़ बताओ। तो अब आ जाते हैं प्रैक्टिकल नॉलेज पे कि आपके काम की चीज़ क्या है। तो भैया अब मैं आपके सामने खोलता हूँ तीसरा चार्ट। जैसे ही मैं यहाँ पे तीसरा चार्ट खोलता हूँ, ये मैंने लगा रखा है NIFTY का कॉल यहाँ पे, ठीक है। इसी सेम कैंडल्स को स्टडी करते हैं, सेम ही कैंडल्स को स्टडी करते हैं। मैंने NIFTY का यहाँ पे कॉल ऐड कर रखा है, कॉल का प्राइस ऐड कर रखा है। तो ये आप देखो, पहली बात तो ये इस टाइम जब था ना मार्केट, तो ये प्राइस था इक्कीस चार सौ कॉल, तो ये थोड़ा आउट ऑफ द मनी हो गया था। मैं एक बार इन द मनी वाला कॉल लगाता हूँ, ऑप्शन चेन में जाऊँगा मैं, तो यहाँ से आप पूरा ऑप्शन चेन भी एक्सेस कर सकते हो Dhan में। ट्वेंटी वन फाइव हंड्रेड का कॉल ऑप्शन मैं लगा दूंगा यहाँ पे, क्योंकि देखो इस टाइम मार्केट कहाँ चल रहा था, तीन सौ अस्सी पे चल रहा था ना, तो तीन सौ का call the option, call option in the money होगा। हाँ तो देखो ये मेरे पास यहाँ पे चार्ट मैंने ओपन कर लिया। अब मैं आपको बस एक चीज देखने बोल रहा हूँ, यहाँ पे वॉल्यूम को गायब करते हैं, वॉल्यूम से अभी हमें कोई मतलब, बस मैं आपको एक चीज देखने बोल रहा हूँ कि ये ऑप्शन का चार्ट किसको ज्यादा रिजेंबल कर रहा है, किसके जैसा दिख रहा है। क्या ये ऑप्शन का जो कैंडल्स का फॉर्मेशन है वो इसकी तरह दिख रहा है, यस और नो, या फिर ये कैंडल का फॉर्मेशन इसकी तरह दिख रहा है, इसकी तरह दिख रहा है, किसकी तरह दिख रहा है? तो ऑफ कोर्स इसकी तरह यहां पे दिख रहा है। ऐसा क्यों है? क्योंकि इसमें भी बाइंग और सेलिंग का इंपैक्ट पड़ता है और इसमें भी बाइंग और सेलिंग का इंपैक्ट पड़ता है। तो जो बायर्स और सेलर्स होते हैं उनकी साइकोलॉजी एक ही तरीके से काम कर रही होती है। इसीलिए मैंने ये लाइव स्ट्रीम में कहा था और सब लोग पूरा कंफ्यूज हो गए थे कि भैया अगर आपको ऑप्शन के चार्ट की मूवमेंट प्रेडिक्ट करनी या फिर देखना है ऑप्शन का चार्ट सही मूव कर रहा है या नहीं कर रहा है ना, तो हर इंडिविजुअल स्ट्राइक प्राइस खोल के मत देखिए, वो भी चाहो आप देख सकते हो। आपको सिंपल फ्यूचर का चार्ट खोल के देख लेना है, ऑप्शंस के प्राइस की मूवमेंट फ्यूचर के चार्ट के अकॉर्डिंग ही होगी। देखो यहाँ पे आपको फ्यूचर में एक ग्रीन कैंडल बनती हुई दिखी, यहां पर भी आपको एक ग्रीन कैंडल मिल गई बड़ी। उसके बाद मार्केट जा रहा है, एक बड़ी ग्रीन कैंडल, एक छोटी ग्रीन कैंडल, फिर यहां से एक छोटी ग्रीन कैंडल का आपको फॉर्मेशन होते हुए दिखा है। तो मैं ऑप्शन के प्राइस को समझने के लिए कि ऑप्शन का प्रीमियम मूव कर रहा है या नहीं मूव कर रहा है, मैं NIFTY फ्यूचर के चार्ट को यूज करता हूं। सेम गोज फॉर कोई भी इंडेक्स, कोई भी इंडेक्स हो मैं उसी के चार्ट का इस्तेमाल करता हूं। ये चीज एक मिनट में भी वैलिड है। अगर मैं छोटे टाइम फ्रेम में भी चले जाऊं ना तो भी आप देखोगे कि फ्यूचर के चार्ट और ऑप्शंस के चार्ट में बहुत ज़्यादा समानता है। अगर मैं एक मिनट के टाइम फ्रेम में भी चले जाऊं, मतलब अगर कोई स्कैल्पिंग भी कर रहा है ना और आप इससे परेशान रहते हो कि सर कभी प्रीमियम मूव करता है कभी प्रीमियम नहीं मूव करता है तो मैं क्या करूं मैं क्या नहीं करूं, तो आप फ्यूचर का चार्ट खाली देखो, आपको कभी भी ये, ये दिक्कत नहीं आएगी कि सर प्रीमियम मूव नहीं कर रहा है। यहाँ भी आप देखो लगभग सिमिलर टाइप ऑफ मूवमेंट्स आपको देखने मिलेगी दोनों चार्ट में। ये मेरे पास फ्यूचर का चार्ट है, यहाँ भी आप देख सकते हो जैसे ये इतनी बड़ी रेड कैंडल बनी, यहाँ भी ये बड़ी रेड कैंडल बनी, मार्केट फिर ऊपर की तरफ निकला। तो इस तरीके से आप फ्यूचर की चार्ट की मदद से ऑप्शन के चार्ट को समझ सकते हो। तो यहाँ पे अब मैं आपको फाइनल प्रैक्टिकल चीज बता के रैप अप करने की कोशिश करता हूँ। ये फाइनल चीज मेरे बात, मेरी बात ध्यान से सुन लीजिएगा। तो अगर आप यहाँ पे ऑप्शन ट्रेडिंग करते हैं अगर आप ऑप्शन ट्रेडिंग करते हैं तो आपको इंडेक्स का चार्ट देखना ज़रूरी है। इंडेक्स का चार्ट देखना आपको ज़रूरी है, पता है, क्योंकि बहुत सारे जो सेटअप्स बनते हैं ना, वो सेटअप्स अक्सर बैक टेस्ट किए जाते हैं इंडेक्स के चार्ट के हिसाब से। बट मान लो आपको दो तीन चार्ट देखने में दिक्कत होती है, आपको इंडेक्स का चार्ट नहीं देखना है और आप ऑप्शन ट्रेडिंग करना चाहते हो ना, तो आप इंडेक्स का चार्ट केवल यूज कर सकते हो स्ट्राइक प्राइस कैलकुलेशन के लिए कि कौन सा स्ट्राइक प्राइस बाई करूं। कभी भी फ्यूचर के हिसाब से स्ट्राइक प्राइस मत ट्रेड करेगा कि जो in the money out the money decide होता है ना, वो इंडेक्स के चार्ट के हिसाब से डिसाइड होता है। तो आप इसको स्ट्राइक प्राइस कैलकुलेशन के लिए यूज कर सकते हो। और अगर आप चाहो, जो कि मैं रिकमेंड करूंगा कि ये आपका मेन चार्ट होना चाहिए, आप मेन चार्ट अपना इसी को रखो कि आप इसी में सारी एनालिसिस करिए, इसी को देखिए, क्योंकि ये प्योर चार्ट है ना, जो कंपोनेंट्स बन रहे हैं उसके हिसाब से ये बन रहा है। तो यहाँ पर आपको जो फेक ब्रेकआउट्स वगैरह वो सब थोड़ा कम देखने मिलेंगे, जो अचानक से स्पाइक आ जाएगा वो कम देखने मिलेंगे। लेकिन अगर आप एक ऑप्शन ट्रेडर हो, देखो अगर आप फ्यूचर ट्रेडर हो तो, तो फ्यूचर का चार्ट ही देखो आप, फिर आपसे कोई मतलब नहीं। अगर आपको फ्यूचर में ट्रेड करना है ना तो शांति से फ्यूचर का चार्ट देखिए, भूल जाइए इंडेक्स का चार्ट, कुछ नहीं होता है। लेकिन अगर आपको ऑप्शंस की ट्रेडिंग करनी है, अगर आपको ऑप्शंस की ट्रेडिंग करनी है तो आपको यहाँ पर फ्यूचर का चार्ट देखना थोड़ा सा ज़रूरी है, केवल ये समझने के लिए कि प्रीमियम कैसा मूव कर रहा है। अगर प्रीमियम अच्छा मूव कर रहा है ना, मान लो कि बैंक NIFTY में कैंडल इस तरीके की बन रही है, ग्रीन कैंडल, और फ्यूचर में कैंडल इतनी बड़ी ग्रीन बन गई, तो इससे आप क्या समझोगे? इससे यही समझोगे ना कि कोई ना कोई फ्यूचर में बाइंग की पोजीशन बना रहा है, और अगर फ्यूचर में बाइंग की पोजीशन बन रही है तो ये प्रोबेबिलिटी ज़्यादा है कि मार्केट ऊपर निकल जाएगा, तो आप बाइंग साइड में कॉन्फिडेंटली ट्रेड ले सकते हो। वहीं पर मान लो अगर इतनी बड़ी कैंडल बन गई NIFTY में और फ्यूचर्स में इतनी छोटी सी ग्रीन कैंडल बन रही है, तो उतना कॉन्फिडेंट हमें नहीं आता है। हम मान के चलते हैं कि प्रीमियम को जैसा इंक्रीज होना चाहिए था वैसा प्रीमियम इंक्रीज नहीं हो रहा है। तो ये तरीका होता है समझने का कि प्रीमियम में मूवमेंट कैसी है, और इसके बेसिस पे हम डिसाइड करते हैं कि हमें ट्रेड कैसे प्लान करना चाहिए। तो इसीलिए एक बार फ्यूचर के चार्ट पे नजर डालना जरूरी है अगर आप प्रीमियम के मूवमेंट को समझना चाहते हैं। ये बात मैं स्कैल्पर्स के लिए भी बोलना चाहूंगा, अगर आप स्कैल्पिंग करते हो ना तो आपके लिए प्रीमियम की मूवमेंट बहुत जरूरी है। आपने ट्रेड तो ले लिया, प्रीमियम मूव नहीं किया तो आपका घाटा हो जाएगा ना, और आपको इमीडिएटली एग्जिट करना है। तो स्कैल्पर्स फ्यूचर्स के चार्ट पे थोड़ा ज्यादा फोकस कर सकते हैं। और अगर आप एक बार फ्यूचर्स का चार्ट यूज कर रहे हो तो बैक टेस्ट कर लीजिए आपकी स्ट्रैटेजीज या सेटअप्स फ्यूचर के चार्ट्स में भी एप्लीकेबल है या नहीं, तो थोड़ा आइडिया लग जाएगा कि ऑप्शंस में आपको कैसा रिजल्ट मिलने वाला है। तो I hope ये चीज़ मैंने क्लियर कर दी होगी। बहुत दिन से लोगों का कंफ्यूजन था कि सर बता दो बता दो बता दो, तो मैं सोचा लाइव में समझाने से अच्छा है वीडियो ही बना देते हैं इसके बारे में। तो और भी अगर आपको ऐसी लर्निंग वीडियो चाहिए डिटेल में, देखो ये थोड़ा सा एडवांस टॉपिक था, तो अगर आपको समझने में टाइम लगेगा तो एक दो बार वीडियो देख लीजिएगा, और कोई डाउट रहे ना तो आप लाइव स्ट्रीम ज्वाइन कर सकते हो, उसमें आप पूछेगा, मैं आपका डाउट भी सॉल्व कर दूंगा यहाँ पे। धन्यवाद जुड़ने के लिए, जय हिंद, बहुत बहुत धन्यवाद। देखिए यहाँ पर एफ टी एस में एज अ ऑप्शन ट्रेडर मैं आपको सब कुछ बताने की कोशिश करता हूँ जो भी मेरे पास नॉलेज है। धीरे धीरे करके हम इंपॉर्टेंट सारी चीज़ें डिस्कस करते हैं, तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। और हाँ, हमारे Telegram Channel ज्वाइन करना मत भूलेगा, वहाँ पे लाइव मार्केट में मैं आपको अपडेट्स देते रहता हूँ।
इसी के साथ धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। हमारे देखो एक एक ज़रूरी चीज़ बता दे रहा हूँ कि भैया बहुत सारे फेक टेलीग्राम चैनल्स बने हुए हैं, तो कृपया उनसे बच के रहिए। केवल ऑफिशियल एक ही Telegram Channel है और जिसमें फोर्टी फोर, फोर्टी फाइव थाउजेंड के आसपास सब्सक्राइबर्स हैं, जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में, वही केवल ऑफिशियल चैनल है, बाकी सब फेक है, प्लीज़ मत ज्वाइन करिएगा।
तो आई होप इस वीडियो से आपको बहुत कुछ सीखने को मिला होगा। अगर आप इंटरेस्टेड है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, TATA AIA के जो फ्लेक्सी फंड ऑफर है उसको चेकआउट जरूर करेगा। इन्हीं शब्दों के साथ बंद करते हैं। जय हिंद, जय श्री राम। मिलते हैं ऐसे ही नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching the video.